हे एवरीवन, आज हम करेंगे crossword puzzle. तो डायरेक्शन है complete the crossword using clues given below. हमें क्लूज दी हुई है across. Number one, a shop selling exercise books, pen and pencil. आप बुक, पेन और पेंसिल खरीदने के लिए कहाँ जाते हो? अब ये वन वाले में देखो, यहाँ एस दिया और वाई, तो इस शॉप का नाम एस से शुरू होता है और वाई से ख़त्म होता है। ये है स्टेशनरी शॉप। स्टेशनरी की दुकान से लाते हैं ना pen, pencil, books. Next number three, a person making wooden furniture. ये थ्री वाले में देखो वुडन फर्नीचर कौन बनाता है? सी से शुरू हो रहा है, आर से ख़त्म हो रहा है। It is carpenter. Next, a person who act. ये तो बहुत ईजी है और ये सबको पता होगा। एक्ट कौन करता है? एक्टर करता है ना, ए सी टी ओ आर, ये भी हो गया। Next one, a person who is swift on his feet. यहाँ पे बोला है एक पर्सन, यहाँ पे बताया गया है कोई इंसान जो कि बहुत ही जल्दी जल्दी चलता है, फुर्तीला, उसको आपको गेस करना है कौन है। और ये वर्ड शुरू होता है एन से और ख़त्म होता है ई से। थोड़ा डिफिकल्ट है, इसको बोलते हैं nimble, N I M B L E. Next eight वाला, a person who deliver letters. देखो लेटर कौन देता है, ये भी इजी है, पी से शुरू हो रहा है तो पोस्टमैन है ना। Now next one is down. अब ये नीचे वाले, ऊपर से नीचे वाले हैं। A shop selling grain, pulses and spices. आप जहाँ से किचन का सामान खरीद के लाते हो दुकान से, उस दुकान को हम क्या बोलते हैं? तो टू में देखो, टू में क्या है, जी से शुरू हो रहा है और भी कई सारे वर्ड दिए हैं, सी दिया हुआ है, वाई दिया हुआ है। तो ऐसी दुकान जहाँ से आप किचन का सामान खरीदते हो उसको बोलते हैं grocery. Next one, a person who carries luggage into the hotel. Luggage मतलब हमारा जो सामान होता है, आपने देखा होगा रेलवे स्टेशन वगैरह पे सामान कौन उठाता है। हिंदी में तो इसको कूली बोलते हैं और इंग्लिश में इसको बोलते हैं porter. Next and the last one, a person paying rent for staying into another person house. जब हम किसी के घर पे रहते हैं, किराए पे रहते हैं, तो हम जो ओनर होता है उसको पे, जो मंथली फीस देते हैं उसको बोलते हैं रेंट। तो जो रेंट पे करता है वो कौन होता है, उसको हम बोलते हैं टेनेंट। देखो टी से शुरू हो रहा है ना, T E N A N T. So this one is tenant. That was it. Subscribe for more. Bye bye.